बिसमिल्लार्मानिरहीम अस्सलाम अलेकुम आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी चोटी बच्चियों के लॉन के कपड़ों के डिजाइन जो मैंने घर पे ही स्टिच किये हैं तो आप भी इन से देखकर आइडिया ले सकते हैं और इस तरह के कपड़े बना सकते हैं इसमें प्रिंटिट भी हैं और प्रेंड ड्रेस भी हैं और मैं आपको साइस कभी बताऊंगी किस साइस मैंने स्टिच किये हैं तो वीडियो को एंड तक देखिएगा लाजमी ताकि आपके सारे डिजाइन देख सकें सबसे पहले मेरे पास ये बलैक और ये मल्टी कलर्स में प्रिंट का सूट है ये आनलाइन इस तरह के ड्रेस आपको मिल जाते हैं टूपीस जिसमें इती छोटी बच्चेवें कपड़े आराम से बन जाते हैं इस पर मैंने देखें ये जिगजग वाली लेस लगाके गुम करके ये स्लिट वाला गला बनाया है जिसमें ये गोल्डन और रैट कलर की ये लेस है और नीचे मैंने एक बटन के साथ ये टसल अटेच किया है और ये लेस मैंने गुम करके लगाई है बीच में जो है बटन लगाए है टिज बटन और साइड बैक साइड इसकी बैक का गला सिम्पल बनाया है आस्तीन में मैंने पैशन पटी के साथ ये लेस अटेच की है और चौक मैंने सिम्पल रखे हैं आगे के दामन पे भी ये ही लेस अटेच की है जिगजग वाली और ये इसकी बैक साइड का प्रिंट है प्रिंट बहुत खुबसूरत है इसलिए मैंने इस पे जादा डिजाइनिंग और जादा लेस नहीं लगाई सिम्पल सी वसी एक लेस लगाई है जो इसको बहुत खुबसूरत लुक दे रही है ट्राउजर इसका ब्लैक कलर का है जिसमें लेंड बढ़ाने के लिए मुझे नीचे जोड देना पड़ा तो मैंने ये जाइन टेस लगाके जोड दिया है ताकि डिजाइन भी बन जाए और हमें जोड भी सामने नजर ना आए ये 32 इंचिस की ट्राउजर और शर्ट से ली हुई है ये दूसरा अर्टिकल ये भी बहुत खुबसूरत कलर में है यलो समर्स के साब से कलर है और इतना प्यारा इसका प्रिंट है ये भी आपको इस तरह के प्रिंट आराम से मिल जाते हैं समर्स में इसकी गले पे मैंने देखें इस तरह से बीच में कड़ देकर डोरी लगाई है ब्लैक कलर की और ये छोटा से एक तैसल सामने अटेच किया है और डोरी में ये चोटे-चोटे टसल्स बनाके लगाए है ये देखें ये चैक वाला पिरिंट है बहुत अच्छा कलर इसका समर्ज में जिस तरह की बच्चें पहनती है आस्तीनों में मैंने इसके इलास्टिक अटेच की है थोड़ी पफी स्लीप्स बनाई है इसकी और दामन मैंने इसका सिंपल रखा है सिर्फ दामन में ट्राउजर के कपड़े का पलटा लगाया है और चौक वैसे ही मोड दिये हैं बैक साइट का प्रिंट इसका आप देख सकते हैं किस तरह का है ये भी 28 साइज में सिली हुई है लेंद इसकी 28 है स्लीव जिसकी 15 इंचिस की मैंने रखी है शोल्डर 7 इंचिस आर्मूल भी 7 इंचिस और ये मैंने कुर्टा स्टैल में स्टिच की है ये इसका ट्राउजर है इसमें भी लेंद बढ़ाने के लिए मैंने जोड दिया था सेम कलर की मैंने इसमें सीडी लेस अटेच कर दी ताकि जोड सामने नजर भी ना आए और हमारे ड्रेस की डिजाइनिंग भी हो जाए ये लॉन पैबरिक पे सारे सिले हुए ड्रेस है एक ड्रेस ये प्लेन पे मैंने डिजाइन किया है जैसे आजकल चलने इस तरह का मैंने ये डिजाइन किया है ये ढ़ाई गज में पूरा सूर तयार हुआ है ट्राउजर और शर्ट और ये 28 साइस पे सिला हुआ है इसके गले पे मैंने प्लेकेट बनाया है और एंकर थ्रेट से इस पे डिजाइनिंग की है साइडों में भी देखें ये इस तरह से एंकर थ्रेट से मैंने लाइने बनाई है पेक साइड पे जीरो की बुकरम लगा के इस ट्रेस की पूरी स्टिचिंग आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं मैंने डिटेल के साथ इस ड्रेस की सारी डिजाइनिंग और प्लैकेट बनाने का तरीका बताया है तो आप जाके विजिट करके चैनल पे वीडियो देख सकते हैं और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजेए ट्राउसर में मैंने देखें साइड में ये जोड़ दिया है नीचे से कोई जोड़ ने आया है क्योंकि 28 लेंड का था इसकी लेंड पूरी हो गई थी बस उपर साइड़ों में जोड़ आया है जोके सामने नजर भी नहीं आता तो इस तरह से आप ढही गजमें ये भी मैंने cut pieces से बनाया है ये branded cut pieces बजार में बासानी मिल जाते हैं देखें आप कपड़ का texture देखें कितना खुबसूरत है ये positively года है जिस को जैकार्ट का कपड़ा है जिस पे मैंने ये screen yap लएस लगा के इसको Portal में सिया है ये 5 चोटे चोटे पीसिस थे जिनकी मैंने पूरी फ्रॉक और ट्रॉजर सिया है योक वाली ये फ्रॉक है जिसके साइडों में मैंने चुननटे दी है फ्रंट और बैक पे गले पे मैंने गुम करके ये मिलकी लेस लगाई है जो आज़कल बहुत फैशन में है और लेस इसकी दुकान पर आपको ये बाहसानी मिल जाती है तो जिस में जिस तरह का पिरिंट आ रहा है उससे मैच करते हुए मैंने ऑपट कलर की लेस लगाई है योग मैंने इसमें 12 इंची रखी है और नीचे से ये देखें इस तरह से साइडों मैंने इसके घेरे की चुन्नटे दी हैं दोनों साइडों पे बीच में चुन्नटे नहीं दी मैंने साइडों साइडों पे चुन्नटे दी हैं और जो बाकी border था वो मैंने नीचे ले लिया और front पे मैंने ये बेल लगा दी पल्टे के साथ इसी कपड़े का मैंने पल्टा यूज किये किसी और color का استعمal नहीं किया back side पे मैंने ये placket बनाकर पीछे से ये cut लगा के पाइपन लगा के इसमें ये बटन अटेच किया है ये जरूरी होता है बच्छों कपड़ों में क्यूंकर बड़े गले अच्छे नहीं लगते तो आप बैक साइट पे इस तरह से बटन अटेच करें पीछे ये जोड़ आ रहा है लेकिन ये कलर इस तरह का है तो ये जोड़ पीछे इतना पता भी नहीं चल रहा हो और हमारी इस तरह से देखी ये फ्रॉप भी तैयार हो गया आस्ती ने मैंने इसकी थोड़ी चौड़ी रखी है ट्राउजर इसका ये भी सेम प्रिंट का है ट्राउजर में कोई बॉडर अटेच नहीं किया है ट्राउजर इसका सिंपल रखा है ट्राउजर में लेंद कम्प्लीट करने के लिए ये जोड आ रहा था तो मैंने इसको देखें सीड़ी लैस के साथ अटेच किया है ताके ये जोड हमें पता न चले और ये दो जोड इसमें उपपर बीच में आए हैं तो ये उपपर चले जाएंगे पता नहीं चलेंगे इस तरह से आप जोड लगा के कट पीसिज में सूट बना सकते हैं इस ट्रेस की भी विडियो मेरे चैनल पर मौझूद है जिसमें मैंने कम्प्लीट कटिंग और स्टिचिंग सिखाई है तो अगर आपको मेरे विडियो पसंद आई तो लाइक कीजे अल्ला हाफिस